Hello friend, welcome to my YouTube channel. बात करेंगे Reliance power के क्वार्टर थ्री के नतीजों के बारे में। नतीजे किस तरह के निकल के आए हैं और समझने की कोशिश करते हैं और नतीजों के दम पे आगे क्या चाल स्टॉक्स में नज़र आ सकती है उसके ऊपर भी हम एनालिसिस करेंगे चार्ट्स के ऊपर। जो कि फ्रेंड्स आपको पता होगा कि पिछले तीन दिन पहले की मैं बात करूँ तो एक बहुत ही बढ़िया ब्रेकआउट भी स्टॉक्स ने दिया था। उन्नीस रुपये के आसपास का हाई बनाया था, जो कि सत्रह रुपये पचास पैसे का एक स्ट्रॉन्ग रजिस्टेंस लेवल था, उसको ब्रेक भी किया था। लेकिन ऊपरी लेवल पर फ्रेंड्स ये स्टॉक सस्टेन नहीं हो पाया और नतीजों से पहले हमें स्टॉक्स में गिरावट की सिचुएशन पिछले तीन दिन से देखने को मिल रही है। तो इस गिरावट के पीछे भी फ्रेंड्स जो रीजंस है वो कहीं ना कहीं हमें रिजल्ट्स में ही छुपे हुए नज़र आ रहे हैं। तो नतीजों को हम डिटेल में डिस्कशन करते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो के साथ बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले। चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप हमारी प्राइम सर्विस ज्वाइन करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप इंक्वायरी कर सकते हैं। और telegram channel का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चाहे तो telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको स्टॉक रिलेटेड अपडेट्स मिलते रहेंगे फ्रेंड्स। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं Rpower के क्वार्टर थ्री के नतीजों का पीडीएफ फाइल मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया है और नतीजा आप लोगों के सामने है। यहाँ पे आपको जो सारी वैल्यू देखने को मिलेगी वो इन लैक्स में नजर आएंगी, लेकिन मैं यहाँ पे कन्वर्ट कर रहा हूँ इन करोड़ में। तो सबसे पहले मैं रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की बात करूँ तो इस बार क्वार्टर थ्री में जो रेवेन्यू रहा है वो तकरीबन सत्रह सौ पचानवे करोड़ का, जो कि पिछले साल क्वार्टर थ्री की बात करें तो ऑलमोस्ट उन्नीस सौ करोड़ के आसपास के रेवेन्यू थे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें रेवेन्यू में गिरावट देखने को मिल रही है ईयर वन ईयर बेसिस पे and quarter and quarter basis पे भी हमें रेवेन्यू में गिरावट नज़र आ रही है। लेकिन और अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो उसके ऊपर कंपनी काफ़ी बढ़िया परफॉर्म करती हुई नज़र आ रही है। आप देख सकते हैं कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, जो कि कंपनी ने जो खर्चा किया है, जो एक्सपेंस किया है, उस एक्सपेंस को आप टोटल इनकम में से माइनस कर दोगे तो यहाँ पे आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट नज़र आएगा, जो कि इस बार क्वार्टर थ्री में बयालीस करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, जो कि पिछले क्वार्टर में आठ करोड़ का कंपनी ने घाटा किया था ऑपरेटिंग प्रॉफिट में फ्रेंड्स। तो पिछले क्वार्टर के मुकाबले तो यहाँ पे कहीं ना कहीं जो परफॉर्मेंस है वो सुधरता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो यहाँ पे हमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम नज़र आ रहा है फ्रेंड्स, तकरीबन 50% कम हुए है operating profit year on year basis पे। लेकिन ऑलमोस्ट फ्रेंड्स लॉस तो नहीं हुआ है ऑपरेटिंग प्रॉफिट में। और अगर मैं बात करूँ आफ्टर टैक्स नेट प्रॉफिट के, तो ऑलमोस्ट यहाँ पे फ्रेंड्स अगर हम टैक्स बैक्स वो सब कुछ क्लियर करके देखें तो यहाँ पे कहीं ना कहीं कंपनी घाटा करती हुई नज़र आ रही है तेरह करोड़ का। तेरह करोड़ तेरह करोड़ का कंपनी ने लॉस किया इस बार क्वार्टर थ्री में, जो कि पिछले क्वार्टर में ऑलमोस्ट पचास करोड़ के आसपास के लॉसेस थे। तो पिछले क्वार्टर के मुकाबले यहाँ पे लॉसेस कम होते हुए नज़र आ रहे हैं फ्रेंड्स। और हो सकता है कि क्वार्टर फोर में आपको कहीं ना कहीं कंपनी प्रॉफिट भी दर्ज करती हुई नज़र आ सकती है फ्रेंड्स। अगर हम पिछले साल क्वार्टर थ्री की बात करें तो पिछले साल कंपनी ने बावन करोड़ का नेट प्रॉफिट किया था। तो ईयर वन ईयर बेसिस पे भी हमें बड़ी गिरावट यहाँ पे नेट प्रॉफिट में देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल फ्रेंड्स देखें तो नतीजे तो यहाँ पे हमें डिक्लाइन देखने को मिल रहे हैं, लेकिन ऑपरेटिंग फ्रंट पे कहीं ना कहीं कंपनी कहीं ना कहीं अच्छा परफॉर्म करती हुई नज़र आ रही है। तो देखते हैं कि नतीजों का इम्पैक्ट किस तरह का स्टॉक्स के ऊपर आगे आने वाले दिनों में देखने को मिलता है। तो नेक्स्ट क्या पॉसिबल लेवल और टारगेट स्टॉक्स में नजर आ सकते हैं, उसके ऊपर हम डिटेल में एनालिसिस करें चार्ट्स के ऊपर। उससे पहले आज के कारोबार की सिचुएशन के ऊपर एक नज़र करते हैं। तो आज हमें हमें तकरीबन पाँच परसेंट के आसपास की गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने को मिल रही है, जो कि प्रीवियस क्लोजिंग की बात करें तो सत्रह रुपये पे प्रीवियस क्लोजिंग हुई। ओपनिंग नजर आई सत्रह रुपये पाँच पैसे पे, हाई बनाया सत्रह रुपये दस पैसे का और लो देखने को मिला सोलह रुपये पंद्रह पैसे का। यानी ऊपरी लेवल से हमें कंटिन्यूसली गिरावट की सिचुएशन स्टॉक्स में नजर आई। डबल परसेंटेज की बात करें तो जो आज क्वांटिटी ट्रेड हुई वो तकरीबन चार करोड़ छब्बीस लाख छियासठ हज़ार शेयर्स की क्वांटिटी ट्रेड हुई, जिसमें से डबल क्वांटिटी की बात करें तो दो करोड़ अड़तीस लाख बासठ हज़ार शेयर्स की डबल क्वांटिटी डबल परसेंटेज निकल के आ रहे वो पचपन परसेंट के डबल परसेंटेज देखने को मिल रहा है। तो कारोबार का सिचुएशन तो यहाँ पे मैं तगड़ा नजर आ रहा है। चार्ट्स के ऊपर नजर करते हैं कि नेक्स्ट कहाँ पे रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट देखने को मिल रहा है। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं Reliance power का चार्ट मैंने वीकली टाइम फ्रेम पे ओपन किया है और अगर हम बड़ी टाइम फ्रेम पे चार्ट्स को समझे तो जैसा मैंने आपको बताया एक ब्रेकआउट आने वाला था, लेकिन वो ब्रेकआउट नहीं आया। अगर ये ब्रेकआउट आता फ्रेंड्स तो यहाँ पे आपको रिलायंस में पच्चीस रुपये तक के मोमेंटम देखने को मिलते। जैसा कि आप देख सकते हैं सत्रह रुपये पचास पैसे का एक रजिस्टेंस लेवल था जहाँ से स्टॉक्स में गिरावट नजर आ रही थी। लेकिन फ्रेंड्स आप देख सकते हैं तीन दिन पहले यहाँ पे एक बहुत ही शानदार तेज़ी की सिचुएशन हमें स्टॉक्स में देखने को मिली थी। तकरीबन उन्नीस रुपये के आसपास का हाई बनाया, लेकिन ऊपरी लेवल पर सस्टेन नहीं हो पाया और स्टॉक्स लुढ़क कर नीचे आ गया। चार्ट्स को हम डेली टाइम फ्रेम पे अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं सत्रह रुपये पचास पैसे का जो एक अच्छा रजिस्टेंस लेवल था उस लेवल को ब्रेक किया, ऊपर निकला, लेकिन फ्रेंड्स सस्टेन नहीं हो पाया। सेलिंग प्रेशर इतना स्ट्रॉन्ग था कि फिर यहाँ पे पिछले तीन दिन से कंटिन्यूसली गिरावट की सिचुएशन स्टॉक्स में नजर आ गई। इमीडिएट सपोर्ट लेवल की बात करूँ तो पंद्रह रुपये से चौदह रुपये तीस पैसे की जो रेंज है, इसी रेंज में आपको एक अच्छा सपोर्ट लेवल नज़र आ सकता है। स्टॉक्स कहीं ना कहीं इसी लेवल के आसपास संभल सकता है। अगर फ्रेंड्स यहाँ पे गिरावट की सिचुएशन कंटिन्यू रही तो जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है वो बारह रुपये पचास पैसे का, जहाँ से पिछले दिनों भी हमें तेज़ी देखने को मिली थी और उससे पहले भी स्टॉक्स कहीं ना कहीं इसी लेवल से रिएक्ट करता हुआ नजर आ रहा था। यानी फ्रेंड्स स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल बारह रुपये पचास पैसे का, लेकिन अभी इमीडिएट सपोर्ट लेवल यहाँ पे चौदह रुपये तीस पैसे से पंद्रह रुपये की जो रेंज है वहाँ पे हमें नज़र आ रहा है फ्रेंड्स। और अगर फिर से कंटिन्यूसली यहाँ पे हमें तेज़ी की सिचुएशन नज़र आती है, यहाँ पे सपोर्ट लेता है, फिर यहाँ से एक अप मूव नज़र आता है तो सत्रह रुपये पचास पैसे के ऊपर सस्टेन रह सकता है, या तो फिर वीकली टाइम फ्रेम पे क्लोजिंग भी देता है तो यहाँ पे फिर से हमें तेज़ी की सिचुएशन कंटिन्यू नज़र आ सकती है और नेक्स्ट टारगेट पच्चीस रुपये तक क्या देखने को मिल सकते हैं फ्रेंड्स। लेकिन पिछले दिनों जिस तरह की हमें तेज़ी देखने को मिले तो हो सकता है ऊपरी लेवल से थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकता है। और फ्रेंड्स फ्रेश खरीदारी आप यही लेवल के आसपास करें, ऐसी मेरी राय रहेगी।
अगर आप एग्रेसिव पोजीशन बनाना चाहते हो तो यहाँ पे भी बना सकते हैं। आप चाहे तो चौदह रुपये के सेल के साथ इस लेवल पे भी पोजीशन बना सकते हैं फ्रेंड्स। लेकिन आपको अपना एनालिसिस करना है, अपना फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लेनी है, उसके बाद ही किसी भी तरह की कोई पोजीशन बनानी है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले। चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं ऐसे एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you again for watching this video.